हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल online education में। तो फ्रेंड्स, मैं राहुल मिश्रा आज से आप लोगों को डेली मॉर्निंग में एक करंट अफेयर्स का वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा, जिसमें मैं आपको उस पार्टिकुलर दिन के टॉप टेन करंट अफेयर्स कराऊंगा जो आपके आने वाले exam air force group Y, navy S S R double A, C D S, F CAT या किसी भी वन डे कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। तो फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं अपने आज अर्थात 6 जुलाई के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। तो हमारा आज का पहला प्रश्न है कि किस राज्य सरकार ने कौशल कनेक्ट फोरम पोर्टल की शुरुआत की है? ऑप्शन नंबर ए कर्नाटक सरकार, ऑप्शन नंबर बी उत्तर प्रदेश सरकार, सी महाराष्ट्र सरकार और डी दिल्ली सरकार। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कर्नाटक सरकार, ऑप्शन नंबर ए। तो कर्नाटक सरकार ने कौशल कनेक्ट फोरम की शुरुआत की है। तो अब यहाँ पर कौशल कनेक्ट फोरम आया, तो ये कौशल कनेक्ट फोरम क्या है? कौशल कनेक्ट फोरम बेरोजगार यानी रोजगार तलाश करने वाले युवाओं और निजी उद्यमियों को जोड़ने का एक मंच है। अब यह कर्नाटक सरकार ने शुरू की है। तो आइए कर्नाटक के बारे में जान लेते हैं। कर्नाटक की कैपिटल बेंगलुरु है। कर्नाटक के सीएम बी एस येदियुरप्पा है और कर्नाटक के राज्यपाल यानी गवर्नर वाजूभाई वाला है। तो फ्रेंड्स, इस प्रश्न से हमें इतनी जानकारी मिलती है। अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर। तो हमारा क्वेश्चन नंबर दो है कि जुलाई 2020 में अपने मानवीय प्रयासों के लिए डायना पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो जुलाई 2020 में अपने मानवीय पुरस्कारों के लिए डायना पुरस्कार से प्रिया ठकराल को सम्मानित किया गया है, जो कि यह न्यू दिल्ली की एक ब्रिटिश स्कूल की पढ़ने वाली छात्रा है और इन्हें ही डायना पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अब यह डायना पुरस्कार क्या है? तो डायना पुरस्कार वेल्स की राजकुमारी डायना के जयंती पर युवाओं को मानवीय प्रयासों के लिए दिया जाने वाला एक पुरस्कार है और यह अभी फिलहाल में प्रिया ठकराल को मिला है। और प्रिया ठकराल को डायना पुरस्कार क्यों मिला है? तो इन्होंने एक रिसाइकल ऐप तैयार किया था, जिस कारण ही इन्हें डायना पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। तो हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री है, किसने जून 2020 में वर्चुअल रेस अक्रॉस अमेरिका 2020 के पहले संस्करण में सफलतापूर्वक एक पोडियम स्थान हासिल करके इतिहास रचा है? तो लेफ्टिनेंट कर्नल भारत पुन्नू ने वर्चुअल रेस अक्रॉस अमेरिका में के पहले संस्करण में पोडियम स्थान हासिल किया है। वह एक अंतर्राष्ट्रीय अल्ट्रा साइकिलिंग दौड़ में पोडियम स्थान हासिल करने वाले पहले भारतीय बन गए हैं।
पहले भारतीय लेफ्टिनेंट कर्नल भारत पुन्नू बन गए हैं। तो बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है कि दिल्ली सरकार 26 जुलाई 2020 तक पूरे शहर में कितने पेड़ पौधे और झाड़ियां लगाने का अभियान शुरू करने के लिए तैयार है? दिल्ली सरकार 26 जुलाई 2020 तक पूरे शहर में 31 लाख पेड़ पौधे लगाने के लिए एक योजना तैयार की है। यह बढ़ती दिल्ली में बढ़ती हुई पॉल्यूशन को देखते हुए ऐसा किया गया है। फिलहाल तो अभी कोरोना की वजह से पॉल्यूशन कम है, लेकिन कोरोना के पहले काफ़ी पॉल्यूशन होती थी। इस कारण दिल्ली सरकार ने अपने 10 जुलाई से लेकर 26 जुलाई तक पूरे दिल्ली शहर में में 31 लाख पेड़ पौधे लगाने का अभियान शुरू किया है। तो अब फ्रेंड्स दिल्ली की बात आई है तो आइए दिल्ली के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लेते हैं। दिल्ली दिल्ली जो कि एक केंद्र शासित प्रदेश है, दिल्ली की कैपिटल न्यू दिल्ली है, दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल हैं और दिल्ली के गवर्नर यानी उपराज्यपाल, दिल्ली के उपराज्यपाल अनिल बैजल जी हैं। तो फ्रेंड्स बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव है कि निम्न में से किसने एक पहनने योग्य डबल प्लस विकसित किया है जो उपभोगकर्ताओं को उसके चेहरे को छूने से पहले सचेत करता है? Option number A ISRO, B NASA, C JAXA और डी स्पेसएक्स। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B NASA. NASA ने एक पहनने योग्य डबल प्लस विकसित किया है जो एक लोगों को अपने छूने से, चेहरे को छूने से पहले सचेत कर देगा। यह एक गोल पेंडेंट है जो गर्दन में पहना जाता है और जब आप अपने हाथों को अपने सिर के आगे बढ़ाते हैं तो यह वाइब्रेट करके आपको रोकने की याद दिलाता है। इसका उद्देश्य कोरोना वायरस के प्रसार को रोकने में लोगों की मदद करना है। तो अब यह नासा ने बनाया है, तो नासा के बारे में जान लेते हैं। नासा, नासा की फुल फॉर्म है National Aeronautics and Space Administration. इसकी स्थापना 26 जुलाई उन्नीस सौ अंठावन को हुई थी, यानी कि आज से इकसठ साल पहले इसकी स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में है। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न से हमें इतनी जानकारी मिलती है। बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर छः की ओर। तो हमारा क्वेश्चन नंबर छः है कि जुलाई 2020 में किसने good clinical practice guidelines handbook जारी की है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारे प्रेजेंट टाइम के स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री हर्षवर्धन ने good clinic practice guidelines handbook जारी किया है। और आपको बता दें कि यह हर्षवर्धन, डॉक्टर हर्षवर्धन जो है, यह केवल हेल्थ मिनिस्टर ही नहीं, यानी स्वास्थ्य मंत्री ही नहीं है, इसके अलावा यह विज्ञान और तकनीकी मंत्री तथा पृथ्वी विज्ञान मंत्री हैं, यानी अर्थ साइंस मिनिस्टर भी हमारे डॉक्टर हर्षवर्धन भी हैं।
बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन है कि भारतीय वीनस मिशन शुक्रायान वन पर निम्न में से कौन सा संस्थान दूसरी बार शुक्र का पता लगाएगा? तो यह संस्थान है option number A Swedish Institute of Space Physics. Swedish Institute of Space Physics लगातार दूसरी बार शुक्र का पता लगाएगा। इससे पहले Swedish Institute of Space Physics ने अपने S A S P E R A ASPERA four को वीनस का पता लगाने के लिए 2006 से लेकर 2014 के बीच भेजा था। यानी कि 2006 से 2014 के बीच इसने पहली बार वीनस का यानी शुक्र का पता लगाया था। अब यह दूसरी बार करने जा रहा है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Swedish Institute of Space Physics. Question number eight है हमारा कि विश्व एलर्जी संगठन द्वारा विश्व एलर्जी सप्ताह 2020 का विषय क्या था? तो विश्व एलर्जी संगठन द्वारा विश्व एलर्जी सप्ताह, विश्व एलर्जी सप्ताह कब से कब से मनाया गया? तो विश्व एलर्जी सप्ताह 28 जून से लेकर 4 जुलाई तक मनाया गया था। अब इसकी जो थीम क्या थी यह आपको बताना है इन चार ऑप्शन में से। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एलर्जी देखभाल कोविड नाइन्टीन के साथ समाप्त नहीं होती। तो विश्व एलर्जी संगठन द्वारा विश्व एलर्जी सप्ताह 2020 का विषय है एलर्जी देखभाल कोविड नाइन्टीन के साथ समाप्त नहीं होती। तो यह जो विश्व एलर्जी संगठन है एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जिसके सदस्यों में दुनिया भर में 103 क्षेत्रीय, दुनिया भर में कितने? दुनिया भर में 103 क्षेत्रीय और राष्ट्रीय एलर्जी और इम्यूनोलॉजी, इम्यूनोलॉजी के समाज शामिल है, 103। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? Option number C. बढ़ते हैं अपने अगले इंपॉर्टेंट Current Affairs के प्रश्न, क्वेश्चन नंबर नाइन जो कि हमारे आज का सेकंड लास्ट प्रश्न होगा। तो हमारा आज का सेकंड लास्ट प्रश्न है कि भारतीय रेलवे द्वारा चलाई जाने वाली सबसे लंबी ट्रेन का नाम क्या है? तो भारतीय रेलवे ने पिछले यानी कि एक जुलाई को एक कारनामा करके दिखाया है जिसके द्वारा उसने एक सबसे लंबी मालगाड़ी चलाई है, जिसका नाम मैं पहले आपको बता देता हूँ, उसका नाम शेषनाग है। तो भारतीय रेलवे ने एक जुलाई 2020 को भारतीय इतिहास में एक कारनामा करके दिखाया है जिसमें उसने दो पॉइंट आठ, दो दशमलव आठ किलोमीटर लंबी एक मालगाड़ी को चलाकर कीर्तिमान स्थापित किया है। आपको बता दें कि इस मालगाड़ी में कुल दो सौ इक्यावन डिब्बे और उसे खींचने के लिए चार इलेक्ट्रिकल इंजन बनाया गया है। यह भारतीय ट्रेन नागपुर नागपुर यानी पूर्व मध्य रेलवे से संचालित हुई, नागपुर यानी पूर्व मध्य रेलवे से संचालित हुई। और आपको भारतीय रेलवे के बारे में एक और इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग फैक्ट बताते हैं, यही यानी कि 1 जुलाई 2020 को भारतीय इतिहास में यह पहली बार हुआ है कि चली गई सभी ट्रेनें अपने संचालित समय पर अपने गंतव्य स्थान तक पहुंच गई हैं। अर्थात यानी कि 1 जुलाई को केवल 201 ट्रेन चली थी, यानी 201 ट्रेन अपने निर्धारित समय से बिना लेट होते हुए, आप जानते हैं कि भारतीय रेल लेट ही चलती है अक्सर, लेकिन इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ है कि 1 जुलाई 2020 को सभी ट्रेनें अपनी निर्धारित समय से अपने गंतव्य स्थान तक पहुंची है। तो यह डेट भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। एग्जामिनर आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि किस दिन भारतीय इतिहास में भारतीय रेलगाड़ी अपने निर्धारित समय पर अपने गंतव्य स्थान तक पहुंची है, तो उसका राइट आंसर हो जाएगा 1 जुलाई 2020 को चलाई गई सभी 201 ट्रेनें अपने निर्धारित समय पर अपने गंतव्य स्थान तक पहुंची हैं। तो अब ट्रेन की बात आई है तो आपको बता देता हूं कि हमारे प्रेजेंट टाइम के रेलवे मिनिस्टर कौन है। तो हमारे प्रेजेंट टाइम के रेलवे मिनिस्टर पीयूष गोयल जी हैं। तो अब बढ़ते हैं अपने आज के आखिरी प्रश्न क्वेश्चन नंबर 10 के लिए। तो हमारा आज का आखिरी प्रश्न है कि पाकिस्तान सेना की पहली महिला लेफ्टिनेंट जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो पाकिस्तान सेना की पहली महिला लेफ्टिनेंट जनरल के रूप में निगार जौहर को नियुक्त किया गया है, जो कि यह पहली महिला लेफ्टिनेंट जनरल है पाकिस्तान सेना की। और आपको बता दें कि यह पाकिस्तान सेना की पहली महिला सर्जन जनरल, पहली महिला सर्जन जनरल भी रह चुकी हैं, जिनका नाम निगार जौहर है। तो फ्रेंड्स अब बात आ गई है पाकिस्तान की। तो चलिए पाकिस्तान के बारे में मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बता देता हूँ। तो फ्रेंड्स मैं हर एक क्वेश्चन में जो जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट बनेंगे उन्हें मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। और फ्रेंड्स ये हमारा यह पहला वीडियो है, अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को शेयर और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और जो भी त्रुटि हो उसे माफ़ करें, मैं इसे धीरे धीरे संभाल लूँगा। चूँकि यह पहला वीडियो है, अगर अच्छा लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, या जो गलती है उसे भी कमेंट करें। तो अब है पाकिस्तान, पाकिस्तान की बात आई है तो पाकिस्तान की कैपिटल क्या है? इस्लामाबाद। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री कौन है? इमरान खान। पाकिस्तान के प्रेसिडेंट कौन है? आरिफ अलवी हैं। और पाकिस्तान की करेंसी क्या है? तो पाकिस्तानी रुपया है। और भारत की करेंसी क्या है? इंडियन रुपया। वैसे तरह पाकिस्तान की करेंसी पाकिस्तानी रुपया है। चलिए और आपको मैं इंडिया और पाकिस्तान के बारे में एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट बताता हूँ। अब भारत, भारत और पाकिस्तान के बीच जो लाइन है, यानी भारत और पाकिस्तान को जिस लाइन से डिवाइड किया जाता है उस लाइन का नाम है Radcliffe line. Radcliffe line Bharat एवं पाकिस्तान के बीच की लाइन है, यानी रेड क्लिफ रेखा भारत और पाकिस्तान को एक अलग-अलग बांटती है। ठीक उसी तरह भारत और चाइना के बीच भी एक लाइन है जिसे हम मैकमोहन लाइन यानी मैकमोहन रेखा कहते हैं, जो भारत और चाइना को अलग करती है। तो फ्रेंड्स ये थे आज के 10 इंपॉर्टेंट Current Affair के क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और हमारा टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन करें, जहां से आपको इस, इस Current Affair के पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। और फ्रेंड्स हमारा यह पहला वीडियो था तो लाइक शेयर कमेंट करके मुझे मोटिवेट करें ताकि मैं और अच्छे अच्छे वीडियो ला सकूं। अगर आपका मोटिवेशन और प्यार मिलता रहा तो मैं वाई ग्रुप के लिए जीके और, और सारे सब्जेक्ट को भी कंटिन्यू करूंगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं फिर कल अपने एक नए Current Affair के क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।